नमस्कार सौगेते डिजानेर केपीशर में चैनल पर आज मैं आपको बताऊंगा वेसकोट की बैक कैसे तैयार की जाती है तो आईए शुरू करते हैं हाँ तो शुरू करते हैं कल हमने इसके सामने तैयार कर लिये थे आज हम इसकी बैक तैयार करेंगे सबसे पहले हमें बैक में बकल लगाने के लिए इसके दो लूफ्स सेयार करने है इस तरसे हम यह हमारी प्लेट का निशान है और यह सेंटर का निशान है तो इसी सेंटर पे हमें लूफ्स को लगाना होता है इस तरह से हम निशान लगा लेंगे और इस जगे पर हम लूफ्स को रखकर इस तरीके से यहां रखके हम इस पर सिलाई मार देंगे यह इसके अंदर पैक हो जाएगा ठीक इसी तरीके से हम दूसरा लूफ्स तयार करेंगे और इस पर सिलाई मारेंगे इसके बाद जो हमने इसके नीचे का जो अस्तर काटा है बिल्कुल सेम उसको हम नीचे सिलाई कर देंगे और उसके बाद दोनों को बराबर कर लेंगे तो अभी मशीन पर चलते हैं इसकी सिलाई लगा कर लाते हैं और फिर मैं आपको बताता हूँ इसको कैसे सैट करना होता है ठीक एक लूफ्स और मैं पलट देता हूँ इसका हाथ शुरू करते हैं सबसे पहले हम इसमे प्लेट डालेंगे लुफ्स को फसा करके ये इसका ड्रट्स का सेंटर है इस जगे पर हम इस लुफ्स को रख देंगे और एक कच्छी सिलाई हम लगा लेंगे यहाँ पर इस तरीके से इस तरीके से इस ड्रट का ये सेंटर है और यहाँ पर भी हम एक कच्छी सिलाई लगा देंगे ये करने के बाद हम इसमें ड्रट डाल देंगे पर किछ सिलाई देंगे रखने के बाद鹜 इस जब रखने के अर रखने की बाद़ पर रखने के इस जब बाद़ इस तरके से यह लुप्स डाट में फंस जाता है इसी तरके से में दूसरी डाट डालनी है इस तरह से हमारी दोनों डाट में हम लुप्स को फंस जाता है इसके बाद इसका जो गेर है इस पर हम दूसरा अस्तर जोड़ देंगे इसके बाट बाट में लुप्स करेंगे इसके में वुप्स करो अस्तर जोडर प्राट में लुप्स इसके में वुप्स इस तरह से हम इसमें अस्तर को जोड़ देंगे अब चलिए काउंटर पर चलते हैं और इसको सेट करते हैं सिलाई करने के बाद हम यहां से प्रेस लगा देंगे इसको अब चलते हैं और चलते हैं और चलते हैं इसके बाद हम इस पर लंबाई का निशान लगा लेंगे इस तरीके से हमें इसको इतना नीचे उतारना है और इस जगे हम लंबाई का निशान लगा लेंगे और दोनों को बराबर इसे फूल्ड कर देंगे झाल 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 इस तरह से हम इसके दोनों पल्लों को बिल्कुल बड़ाएं इस तरह से हमारी बैक तैयार हो जाती है आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ अभी आपने देखा वैसकोट की बैक कैसे तैयार की जाती है अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक बुटन जूर दबाएए जो लोग नए हैं उनको बता दूँ मैं हूं कांता परशाशर्मा मैं पिछले 40 साथ से इस फैशन इंडस्ट्री में हूं जहां मैंने बड़े डिजैनर्स और सेलिविटीज के लिए काम किया है इस चैनल पर मैं आपको सिखाऊंगा पैंट शर्ट, कोट, जाकिट, टेक्सी, डो, बिर्ची, शेरवानी, कुर्ता पजामा इन सभी की सिलाई और कटिंग की पूरी जान करी दूँगा इसके अलावा वो सभी टेकनिक मैं आपको सिखाऊंगा जो आपको एक अच्छा टेलर ही नहीं, अच्छा डिजैनर भी बनाएगी आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तक तक के लिए, गुड बाई